Welcome back to my channel Robust Bazaar. आज हम बात करेंगे एक और बेहतरीन stock के बारे में, blue dart. BLUEDART के लेटेस्ट रिजल्ट आ चुके हैं, क्वार्टर फोर के रिजल्ट आ चुके हैं। इसमें आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में 20.7% की ग्रोथ दिखाई दी है, ईबिटा में 25.7% की ग्रोथ दिखाई दी है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स में 50.9% की ग्रोथ दिखाई दी है, जो पैट है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 52% की ग्रोथ दिखाई दी है। ईपीएस में भी काफ़ी इंप्रूवमेंट है, जो कि अर्निंग पर शेयर 37 रुपीस मिलता था एक शेयर में, अब 57 रुपीस मिलने लग गया है। 52% की ग्रोथ दिखाई दी है। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड की बात करें हम तो 20% ग्रोथ दिखाई दिया है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में, ये भी काफ़ी अच्छा है। ईबिटा भी 15.5% कंसोलिडेटेड काफ़ी अच्छा है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स 50.2, पैट है 52.2% और ईपीएस एब्सोल्यूट जो है 52.2%। काफ़ी अच्छे नंबर्स आए हैं कंपनी के। और कंपनी के अगर हम चार्ट के बारे में बात करें तो कंपनी एक ट्रेंड में है, ऑलमोस्ट अप ट्रेंड में चल रही है। आप देख सकते हैं मैंने 5 मिनट का चार्ट रखा रखा है, मैं इसको 30 मिनट्स में कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है इसमें। जब ये stock 8 मार्च को ऑलमोस्ट ट्रेड कर रहा था 5451 के आसपास, उसके बाद इसने एक सपोर्ट लिया है 28 अप्रैल के दिन 6670 के आसपास। इसके बाद stock अभी फ़िलहाल की रेट में ट्रेड कर रहा है छः हज़ार आठ सौ, छः हज़ार आठ सौ पैंतीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो इस stock ने इसी ट्रेंड लाइन को सपोर्ट करने के बाद फिर एक अपसाइड मोमेंटम बनाई है। तो मुझे ऐसा लगता है कि एक अपसाइड मोमेंटम बनाने के लिए तैयार है stock. इसी लेवल से ये stock पहला जो टारगेट है जो हमारा 6920 रुपये का, इसके बाद एक अपसाइड मोमेंटम देखने मिल सकती है 7200 के आसपास। एक क्वार्टर रिजल्ट का इसमें काफ़ी बड़ा अफेक्ट पड़ सकता है stock में, तो इस stock में आपको नज़र रखनी है। काफ़ी अच्छे नंबर्स पोस्ट किए हैं कंपनी ने।